आप अपनी रीडर की बुक खोलोगे तो उसमें फिर्स्ट चाप्टर का नाम है दिकॉंजीरोर्स रिवेंज अब मैं आपको रीडर कैसे पढ़ाऊंगी? मैं आपको लाइन तो लाइन पूरी स्टोरी नहीं पढ़ाऊंगी मैंने पूरे स्टोरी को शॉट में एक समरी लिखी है मैं उस समरी को रीड करूंगी और आपको हिंदी में समझाऊंगी तो जो स्टोरी है मैं उससे शॉट में बताऊंगी और आपको स्टोरी समझ लेंगे स्टोरी समझने के बाद आपका काम होगा कि आप चाप्टर को read करे line by line फिर आप कुछ नहीं समझ आता तो आप मुझ से पूछेंगे So let's begin with the chapter The Conjurer's Revenge is a short story written by Stephen Leacock यह जो स्टोरी है इसे Stephen Leacock ने लिखी है The story tells how a conjurer teaches a lesson to a person who tries to spoil his magic show Conjurer कौन होता है? एक इनसान जो magic दिखाता है तो इस स्टोरी में हमें बताया जाता है कि जो conjurer होता है जो magic दिखाता है वो एक इनसान को कैसे मज़ा चकाता है कैसे उससे बदला लेता है क्योंकि उसने यह कोशिश की होती है कि वो उसका magic show है वो बिगाड़ दे वो खराब कर दे एक दिन इस conjurer का magic show था और वो अपने नए-नए tricks और magic दिखा रहा था लोगों को एक खाली कपड़े में से उसने एक bowl of gold fish निकाला एक bowl कांच का वो बरतन जिसमें घर पे fishes रखे जाते हैं उसने वो निकाल दिया था the audience felt thrilled and applauded so जो audience थे जो लोग इसका magic show देखने आये थे वो लोग सब surprise हो गए थे शौक हो गए थे उन्हें पता नहीं था कि यह कैसे हुआ but उनको यह देखके अच्छा लगा तो उन्होंने तालिया बजाई but the quick man in the front row commented that the magician had it up his sleeve now audience में जो लोग बैठे थे एकदम आगी आगे एक इनसान बैठा था उसका नाम था quick man और उसने comment किया उसने यह magic देखने के बाद कहा कि यह magician के sleeves के अंदर ही था तो फिर इसमें कोई natural trick नहीं था यह तो बहुत ही obvious है बहुत ही साधारन सी बात है कि इसने कोई magic नहीं करिये इसने बस अपने sleeves में से उसको निकाल दिया उस bowl को, fish bowl को Later, the magician showed other tricks such as Hindustani rings trick Hindustani rings trick क्या थे? अलग-अलग गोल-गोल rings थे उसके पास और उसने एक ही जटके में सारे rings को जोड दिये थे तीसरा trick था, producing 17 eggs out of an empty hat एक खाली तोपी में से उसने 17 eggs निकाल दिये थे अब यह जो भी magic दिखा रहा था लोगों को The quick man continuously whispered that the magician kept all those things secretly under his dress तो यह जतने भी tricks दिखा रहा था हर trick के बार magic, यह जो quick man था यह conjurer के बारे में बोल रहा था कि इसके जो magic है, यह जो भी चीज़े दिखा रहा है हमें यह सब उसके कपड़ों के अंदर ही छुपी वी है तो कोई surprising या कोई trick नहीं है जो यह play कर रहा है His comment spoiled the show and the audience lost interest in the show अब क्या हुआ, उसने यह जब सच बता दिया कि यह magic ऐसे हुआ उसके कपड़ों के अंदर वो चीज़े पड़ी है जो वो दिखा रहा है magic के through इसके वज़े से क्या हुआ, लोगों का सब मजा खतम हो गया था और फिर लोगों को interest नहीं आ रहा था, वो enjoy नहीं कर रहे थे show को अब जो magician था, वो इतनी महनत कर रहा था, लोगों को impress करने के लिए, उनको surprise करने के लिए पर यह जो quick man था, यह बार बार बोल बोल कर सब लोगों का ध्यान अपनी तरफ कर रहा था और इसके show को spoil कर रहा था, spoil मतलब खराब कर रहा था तो, उसने सोचा था कि अब वो एक revenge लेगा, revenge मतलब बदला लेगा He requested the quick man to give his gold watch, handkerchief, collar and spectacles उसने सोचा था कि अब यह बदला लेगा, तो इसने क्या किया, इसने quick man को बोला कि आप अपनी watch, अपना rumal, अपने collar और अपनी spectacles, मतलब चशमे, तो इसको दे दो With the quick man's permission, he smashed all these things in the name of latest Japanese tricks अब उसने क्या किया, उसने permission के साथ उसके सारे समान लिये और उसने उन सब को तोड़ दिया था और उसने ये कहा था कि इसको latest Japanese trick बोला जाता है The quick man was puzzled at this Quick man को समझ ही नहीं आया कि ये कैसा magic था क्योंकि उसके सारे समान जो उसने मांगे थे वो तोड़ दिये गए है Finally, the conjurer announced that the show was over ये सब तोड़ने के बाद उसने तो अपना बदला ले लिया क्योंकि quick man उसको परिशान कर रहा था अब उसने quick man का समान लेके सारा magic के नाम पर तोड़ दिया था तो उसके बाद conjurer का बदला उसने ले लिया और conjurer ने फिर कहा कि अब ये show खतम हो चुका है The audience felt thrilled and left the show feeling that the conjurer showed some interesting tricks उसके बाद audience को अच्छा लगा ये magic show और उन्होंने enjoy किया और ये सोचके वो निकल गए थे अब क्यूंके quick man के समान तूट गए थे तो इस बार ये उसने कोई comment पास नहीं किया कुछ बोला नहीं इस trick के बारे में तो इसलिए हिंदी में कहते है ना जब अंत भला तो सब भला तो इस बार क्यूंके quick man ने कोई comment पास नहीं किया तो लोगों को लगा कि इसके बारे में quick man को नहीं पता और ये एक real magic था तो फिर वो सारे खुश हो गए थे उन्होंने सोचा कि जितने भी magic दिखाए गए सारे बहुत अच्छे थे और वो खुशी-खुशी चले गए थे फिर the quick man could not speak anything quick man कुछ नहीं बोल पाया thus the conjurer took revenge on the quick man for spoiling his show with his comments so finally जो conjurer था उसने quick man से बदला ले लिया क्योंके quick man ने कोशिश की कि वो उसका जो magic show है उसको खराब कर दे लोगों का interest खतम करते वो tricks बता के कि इसने ये magic कैसे किया so that's all for the chapter ये chapter मैंने समझा दिया है I hope आप सबको समझा गया हो अब आप क्या करोगे आप लोग अपने books को खोलोगे आपके book के left side में dictionary है तो जितने भी hard words है अगर आपको नहीं समझाते है so you can look for the meanings on the left side and उसके बाद भी अगर और भी कोई words है जो आपको नहीं समझाए please open your dictionary and उनके meanings आप पैंसल से लिख लोगे that's it for the chapter मैं आपको question answers जल्दी ही send कर दूँगी आप ये chapter पढ़ लोगे उसके बाद I will send you the picture of question answers आपको काम complete करोगे thank you so much झाल